लोकसभा में विपक्ष के नेता और रायबरेली से सांसद राहुल गांधी तीन दिन के अमेरिका दौरे पर हैं। इस दौरान उन्होंने रविवार को डलास में टेक्सास विश्वविद्यालय में छात्रों के साथ बातचीत की। यहाँ उन्होंने कहा कि भारत, अमेरिका और पश्चिमी देश में बेरोजगारी की समस्या है, जबकि चीन इस समस्या से नहीं जूझ रहा है। उन्होंने इसकी वजह भी बताई। उन्होंने कहा कि चीन वैश्विक उपदान पर हावी है और यही वजह है कि वो रोजगार देने में अव्वल है। उन्होंने भारत में विनिर्माण पर ध्यान केंद्रित करने की आवश्यकता पर भी जोर दिया। राहुल गांधी ने कहा कि भारत में कौशल की कोई कमी नहीं है। अगर हमारा देश उत्पादन के लिए खुद को तैयार करना शुरू कर दे तो वो चीन से प्रतिस्पर्धा कर सकता है। उन्होंने व्यावसायिक और शिक्षा प्रणाली के बीच की खाई को पाटने के लिए भी व्यावसायिक प्रशिक्षण को बढ़ावा देने की जरूरत पर भी जोर दिया। इसी के साथ उन्होंने शिक्षा प्रणाली पर वैचारिक कब्जे का भी जिक्र किया। दरअसल राहुल गांधी अमेरिका की तीन दिवसीय अनौपचारिक यात्रा पर हैं। इस दौरान वे डलास, टेक्सास और वॉशिंगटन डीसी में भारतीय प्रवासियों और युवाओं से बातचीत करने वाले हैं। इसी बीच सोमवार से शुरू हो रही वॉशिंगटन डीसी की अपनी यात्रा के दौरान वो सांसदों और अमेरिकी सरकार के वरिष्ठ अधिकारियों से भी मिल सकते हैं। वो शनिवार रात को डलास पहुंचे थे। इंडियन नेशनल ओवरसीज कांग्रेस के अध्यक्ष सैम पित्रोदा और इसके अमेरिकी विंग के अध्यक्ष मोहिंदर गिलजियान ने उनका स्वागत किया था। और राहुल ने कहा कि पश्चिम में रोजगार की कमी है। आपको बताते चलें कि राहुल गांधी ने कहा कि भारत में रोजगार की समस्या है, लेकिन दुनिया के कई देशों में रोजगार की समस्या नहीं है। चीन में भी रोजगार की समस्या नहीं है, वियतनाम में रोजगार की समस्या नहीं है। ऐसा क्यों? अगर आप 1940, 1950 और 1960 के दशक में अमेरिका को देखेंगे तो पाएंगे कि वो वैश्विक उत्पादन का केंद्र था। जो कुछ भी बनाया जाता था, चाहे वो कार हो, वॉशिंग मशीन हो या फिर टीवी, सब अमेरिका में बनकर तैयार होता था। फिर ये उत्पादन धीरे-धीरे अमेरिका से बाहर चला गया, ये कोरिया गया और फिर जापान, आखिरकार ये चीन तक पहुंच गया। अगर आप आज देखें तो चीन वैश्विक उत्पादन पर जोर दे रहा है। राहुल गांधी ने आगे कहा कि पश्चिम अमेरिका, यूरोप और भारत ने उत्पादन के विचार को शायद पीछे छोड़ दिया। उन्होंने इसे चीन के हवाले कर दिया है। उत्पादन का कार्य रोजगार पैदा करता है। हम जो करते हैं, अमेरिका जो करता है, पश्चिम जो करता है, वो ये है कि हम चीन में बनी चीजों का इस्तेमाल कैसे किया जाए, इसे व्यवस्थित करते हैं। भारत को उत्पादन के कार्य और उत्पादन की व्यवस्थित करने के बारे में सोचना चाहिए। उन्होंने विनिर्माण को प्रोत्साहित करने की जरूरत पर भी जोर दिया। राहुल गांधी ने कहा कि ये स्वीकार्य नहीं है कि भारत बस ये कहे कि ठीक है, विनिर्माण कह ले या उत्पादन कह ले, उस पर चीन का अधिकार होगा, वियतनामियों का अधिकार होगा, बांग्लादेश का अधिकार होगा। हमें इस बारे में सोचना होगा। आपको बता दें कि उन्होंने आगे कहा कि मुझे लगता है कि भारत में ऐसे लोगों के लिए सम्मान नहीं है उन्होंने कहा कि उन्हें पूरा विश्वास है कि भारत चीन का मुकाबला कर सकता है अगर वो उत्पादन के लिए खुद को तैयार करना शुरू कर दे और कौशल का सम्मान करना भी शुरू कर दे। तमिलनाडु जैसे राज्यों ने पहले ही ये कर दिखाया है। ऐसा नहीं है कि भारतीय राज्यों ने ऐसा नहीं किया है। पुणे ने ये कर दिखाया है, महाराष्ट्र ने कर दिखाया है। बस समस्या ये है कि ये उस पैमाने और समन्वय के साथ नहीं किया जा रहा है जिसकी जरूरत है। Video desk, Amar Ujala dot com.
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।